Hey everyone, welcome back to my channel Akansha's lifestyle. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही अफोर्डेबल किचन आइटम्स जो कि मैंने मंगाए हैं मीशो से। तो मीशो से मैंने बहुत सारे किचन प्रोडक्ट मंगाए हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे मैंने पूरी अपनी पूरी किचन को डेकोरेट कर लिया है और साथ में बहुत ही सारे मैंने यहाँ पर ऑर्गेनाइज़र भी मंगाए हैं, जिससे मेरी किचन बहुत ही अच्छे से सेट हो गई और बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है। तो लास्ट में आपको पूरा किचन का लुक भी देखने को मिलेगा कि मैंने ये सारे आइटम लगाने के बाद मेरी किचन कैसी लग रही है। तो यहाँ सबसे पहला आइटम जो मैंने यहाँ पर मंगाया है, तो ये मैंने स्टैंड मंगाया है चकला बेलन के लिए। तो चकला बेलन और तवा जो भी होता है, तो यहाँ पर क्या होता है कि हमें मतलब इसके रखने की जगह नहीं मिलती है। तो यहाँ पर मैंने इससे बहुत ही खूबसूरत स्टैंड मंगा लिया जिसमें आप चकला बेलन, चिमटा, साथ में तवा, सारी चीज़ें रख सकते हैं। बहुत ही अच्छे से एक साइड में अच्छे से रेंज हो जाता है। फिर उसके बाद दूसरा भी मैंने एक ऑर्गेनाइज़र ही मंगाया है, क्योंकि क्या होता है कि जैसे अचार के डिब्बे वगैरह होते हैं या फिर हमारा ऑयल वगैरह जो हम यूज़ करते हैं खाने में या घी वगैरह, तो उन्हें रखने के लिए भी हमें अलग अलग जगह हम इनको रखते हैं। तो एक ही आप इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र मंगाकर उसमें सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप अचार, घी, जो भी आप ऑयल यूज़ कर सकते हैं या और भी आइटम्स आप यहाँ पर आप रख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से एडजस्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने अचार भी रख दिया है, साथ में जो मैं ऑयल घी यूज़ करती हूँ वो भी रख दिया है। साथ में मैंने यहाँ पर नाइफ़ स्टैंड था, साथ में ही यहाँ पर मेरे पास काफ़ी ज़्यादा स्टैंड की जगह थी। मतलब ये जो पूरे किचन में मेरा मतलब इधर उधर सामान रहता था वो सब मैंने इसमें अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर दिया है। चलिए अब नेक्स्ट आइटम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट आइटम मैंने मंगाया है ये कप सेट। तो यहाँ पर ये कप मतलब कप स्टैंड, सॉरी, तो यहाँ पर ये कप का स्टैंड है जिसमें आप कप को अच्छे से हैंग कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे से हैंग हो जाते हैं। और इससे क्या है, जो कप को टूटने का डर होता है, जो कि हम एक के ऊपर एक रख देते हैं, वो भी नहीं रहता है, ईजिली हैंग हो जाते हैं और देखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत ही कम स्पेस में ये आ भी जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें कप वगैरह सेट कर दिया अच्छे से और ये देखिए एक साइड में मेरे बहुत अच्छे से अरेंज हो गया है। तो ये सारे तो हो गए ऑर्गेनाइज़र। चलिए अब नेक्स्ट आइटम देख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक मैंने बहुत ही काम की चीज़ मंगाई है जो कि मेरे को बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो यहाँ पर मैंने ये इस तरीके का मंगाया है ऑर्गेनाइज़र, मतलब ये किचन के मतलब रिलेटेड नहीं है, ये फ्रिज से रिलेटेड है। तो यहाँ पर फ्रिज के लिए मैंने ये स्टोरेज बॉक्स मंगाए हैं, क्योंकि क्या होता है किचन इस फ्रिज में हमेशा हम सब्जियाँ रखते हैं तो वो एक के ऊपर एक रख देते हैं, जिससे जो है वो एकदम मैशी सी हो जाती है और जब भी हम सब्जियाँ निकालते हैं तो वो हमें मिलती नहीं है। तो मैंने ये स्टोरेज बॉक्स मंगा लिए हैं मीशो से, बहुत ही कम रेंज में ये मेरे को मिल गए थे। और यहाँ पर देखिए इस तरीके से जो मेरी सब्जियाँ थी पूरी फ्रिज में इस तरीके से फैली हुई थी, तो मैंने इसको बहुत ही अच्छे से इन स्टोरेज में अच्छे से अरेंज कर दूँगी। तो इन बॉक्सेस में मैं सारी चीज़ों को अलग अलग अच्छे से अरेंज कर सकती हूँ और मतलब जब भी आपको जल्दी हो खाना बनाना हो तो ईज़िली आप इसको निकाल सकते हैं। और इससे जो फ्रिज भी है वो भी बिल्कुल मैसी मैसी सा नहीं लगता। तो साइड वाले जो रैक होते हैं जहाँ पर हम बोटल्स वगैरह रखते हैं, तो आप वहाँ पर भी इनको अच्छे से सेट कर सकते हैं, क्योंकि इनका साइज़ जो है वो ज़्यादा बड़ा नहीं है, अच्छे से सेट हो जाता है। और आप इसमें मसाले वगैरह जो भी आप फ्रिज में रखते हैं वो आइटम्स भी इसमें रख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे स्टोरेज का ये ऑप्शन है, बहुत ही अच्छे स्टोरेज बॉक्स मेरे को ये लगे, तो मैंने देखिए अरेंज कर दिया।
उसके आप देख सकते हैं कितने अच्छे जो सब्जियां हैं वो अच्छे से अरेंज हो गई हैं। एक एक सब्जी मेरे को दिख रही है, तो मेरे को तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। आप इनको ले सकते हैं, बहुत ही बढ़िया आइटम्स है और आपके फ्रिज के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा। तो यहाँ पर ये सेट हो गया है। चलिए अब नेक्स्ट आइटम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट आइटम मंगाया है मैंने डेकोर से रिलेटेड, क्योंकि भाई किचन में हम लेडीज़ों का ज़्यादा सा टाइम स्पेंड ही होता है। तो मैंने यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सा डेकोर आइटम मंगाया है जो कि बहुत ही मेरे को 80-90 रुपीज़ में समथिंग मिला था, बहुत ही कम प्राइस में। और यहाँ पर इस पर लिखा था मॉम्स किचन, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और यहाँ पर ये था वुडन टाइप का ही कुछ था और ये हैंग करने के लिए था, तो मैंने इसको किचन में हैंग कर दिया था। तो इस तरीके से इजीली हैंग हो गया था ये, और लगने के बाद बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा था। मतलब इतने किचन में बिल्कुल चार चांद लगा दिए। तो यहाँ पर चलिए अब नेक्स्ट आइटम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट आइटम भी डेकोर से रिलेटेड है। भाई किचन में हम काम करते हैं तो डेकोर मतलब ऐसा नहीं है सिर्फ हम लिविंग एरिया या फिर हम बेडरूम ही डेकोर करेंगे, किचन को डेकोर करना ही बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि लेडीज़ का ज़्यादातर टाइम जो है वो किचन में ही स्पेंड होता है। तो मैंने इसलिए ज़्यादातर चाहती हूँ कि किचन में जो एक अच्छी वाइब्स होती है ना वो होनी ही चाहिए। तो यहाँ पर मैंने एक और आइटम इसी तरीके का मंगा लिया है, इसमें इस तरीके से क्वाट्स लिखे हुए हैं, कुक it easy या इस तरीके से my kitchen my rules, इस तरीके से किचन क्वीन, ये सब मैंने मंगा लिया। और इसको भी हम हैंग कर सकते हैं। आपको ऊपर दिख रहा होगा इस तरीके का इसमें धागा दिया हुआ है जिससे अच्छे इजीली हैंग हो जाएंगे। और सभी अलग अलग कलर्स में थे जो कि लगने के बाद बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। तो मैंने इनको कबर्ड पे लगाया है, आप चाहें तो आप इनको टाइल्स पर भी लगा सकते हैं, बट यहाँ पर मैंने इस तरीके से अपनी कबर्ड पे इसको सेट कर लिया है अच्छे से। और ये देखिए लगने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे। आप चलिए नेक्स्ट आइटम देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो नेक्स्ट आइटम मंगाया है ये मंगाया एक बहुत ही खूबसूरत सा किचन मैट, जो कि मतलब मैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैट सिर्फ पैरों के काम आएगा, बट ये देखने में भी इतना ज़्यादा प्यारा लग रहा था ना, इससे ऑल ओवर आपके जो किचन का लुक है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर इस तरीके का ये मैट मिल जाता है मेरे को, और इस जो मैट की जो क्वालिटी है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी मेरे को। मतलब ये जो मैट था बिल्कुल भी पहले मैं सोच रही थी ऑर्डर करने से पहले कहीं ऐसा नहीं है कि जो मैट है ये मतलब सरके या कुछ हो, तो यहाँ पर ये बिल्कुल भी नहीं सरकेगा क्योंकि इस तरीके का इसमें दिया हुआ है, जिससे बहुत ही अच्छे से जो आपके फर्श पे ना बिल्कुल अच्छे से चिपक जाएगा और बिल्कुल इधर उधर नहीं मूव करेगा। और साथ में इससे जो किचन का लुक है वो भी चेंज हो जाएगा। किचन भी देखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है, और क्योंकि हम किचन में मोस्टली स्लीपर वगैरह उतार के ही काम करते हैं तो ईज़िली आप इस पर ऊपर खड़े होकर अपना काम ईज़िली कर सकते हैं। और साथ में इसका जो खूबसूरती है उसका तो क्या ही कहना। तो ये बहुत ही कम प्राइस में मीशो पर मिल गया था, तो मेरी तरफ से आप इसको डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी क्वालिटी थी और साथ में मतलब मेरी तरफ से इस प्रोडक्ट को थम्स अप है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया प्रोडक्ट है। तो यहाँ पर जो सारे प्रोडक्ट्स के लिंक है ना वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ जाकर चेकआउट कर सकते हैं और मीशो से ख़रीद सकते हैं। तो चलिए अब मैं नेक्स्ट आइटम आपको दिखा देती हूँ।
तो नेक्स्ट आइटम जो मंगाए थे वो मैंने इस तरीके से वॉल हुक मंगाए हैं, क्योंकि मैंने देखिए हैंग करने वाला जो सामान मंगाया है ना वो सबसे ज़्यादा झंझट है कि हम ड्रिलिंग वगैरह का यूज़ करेंगे तो देखिए किचन पूरी बेकार हो जाएगी। तो इसलिए मैंने ड्रिल का ऑप्शन छोड़ के मैंने इस तरीके के हैंग करने के लिए मंगा लिए थे। मतलब जो भी मैंने ये हैंग करने वाले जो डेकोर आइटम मंगाए थे इसलिए इस पर हैंग हो जाएंगे, इसको लगाना भी ईजी है, आप पीछे से इसको हटा के ईजिली इसको पेस्ट चिपका सकते हैं। उसके बाद दूसरा भी मैंने एक मंगाया है, ये भी वॉल ही हुक है, बस ये इस तरीके के काम करते हैं जैसे कील वगैरह हम ठोकते हैं ना, कुछ भी हमें पेंटिंग लगाना होता है, कुछ भी लगाना होता है, उसका भी आपको झंझट खत्म। ईजिली आप इसका स्टिकर हटाएं और लगा दें, ईजिली आपकी जो पेंटिंग वगैरह है ना ईजिली आप इस पर हैंग कर सकते हैं। तो अब आपको ड्रिलिंग का मतलब कोई झंझट नहीं है, हम लेडीज़ भी इस काम को बहुत ईजिली कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको नेक्स्ट आइटम दिखा देती हूँ। तो नेक्स्ट आइटम भी किचन से रिलेटेड ही है। तो यहाँ पर मैंने ये मंगाया है वॉलपेपर, किचन वॉलपेपर। तो मैंने ये गैस के पीछे के लिए मंगाया है, क्योंकि जब भी हम गैस पे काम करते हैं तो हमारी जो टाइल्स हैं वो बहुत ज़्यादा गंदी लगती है, क्योंकि ज़्यादातर हमारी जो टाइल्स हैं वो लाइट कलर की होती है, जैसे ऑयल के छींट या सारी चीज़ें चिकनाई वगैरह हमारे उस पर जम जाती है। तो ये एक तो डार्क भी है तो इस पर दिखाई भी नहीं देगा ऑयल वगैरह अगर लग भी जाता है, और ईजिली आप इसको पहुँच भी सकते हैं मतलब, और देखने में भी ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है, तो इसलिए किचन में भी चार चांद लगा ही देता है। तो इस तरीके से स्टिकर वाला था, आपको इस तरीके का पीछे का स्टिकर हटाकर और इसको इजीली आप चिपका सकते हैं। तो ये लगने के बाद देखिए गैस के पीछे का जो मेरा वो था टाइल्स कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। अब आप लोग ये मत कहिएगा टाइल्स भी क्लीन कर सकते हैं, क्लीन तो टाइल्स भी कर सकते हैं और इसको भी कर सकते हैं, बट इससे जो किचन का जो लुक है ना ऑल ओवर वो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है। उसके बाद चलिए अपना नेक्स्ट आइटम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट आइटम में मैंने यहाँ पर मंगाया है ये इस तरीके का, मतलब ये भी वॉलपेपर ही है। तो ये मतलब एक वुडन टच में वॉलपेपर है जो कि बिल्कुल वुडन वाला फील देता है। तो आप इसको मतलब किसी भी अलमीरा या अपने जो डोर होते हैं उन पे भी लगा सकते हैं, साथ में आप इसको वॉल पे भी लगा सकते हैं, टाइल्स पे भी लगा सकते हैं, मतलब मल्टीपर्पज़ है। क्योंकि ये बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे वुडन का काम होता है ना, मतलब जैसे मेरी किचन की अलमीरा थी बिल्कुल वुडन वाला, ये उससे हल्का हल्का मतलब मैच ही कर रहा था, थोड़ा बहुत ही डिफरेंस था और बहुत ही कम प्राइस में मेरे को मिल गया था। और काफ़ी बड़ा वॉलपेपर था ये, जो कि बहुत ही अच्छे से मैंने एक दीवार पे इसको सेट कर दिया था। तो मैंने जो इसका यूज़ किया था वो किया था मैंने सिंक के साइड पर मेरे वॉल थी, जिससे जो सिंक का पानी था वो वॉल पर गिरता था और निशान बन जाते थे, और साथ में जो है वो देखने में बहुत ही गंदी भी लगती थी वॉल। तो मैंने उसको एकदम इस तरीके से चिपका दिया, तो ये बहुत ही अच्छे से मैच हो गया मेरी किचन के वुड के साथ। और साथ में बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, अगर आपको डोर वगैरह बेकार है तो उस पर चिपका सकते हैं, अलमीरा बेकार है उस पर चिपका सकते हैं। तो आप किसी पर भी इसका इजीली यूज़ कर सकते हैं, बहुत ईजीली चिपक जाता है और देखने के बाद आप वॉल का लुक देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट आइटम आपको दिखा देती हूँ। तो नेक्स्ट आइटम में मैंने आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही यूज़फुल, ये भी काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है, क्योंकि हम किचन में सामान रख के अक्सर भूल जाते हैं कि कौन से डिब्बे में क्या है। तो उसी से रिलेटेड मैंने मीशो से स्टिकर ऑर्डर करे हैं, जिस पे आप इजीली लिख कर मतलब कुछ भी जो भी सामान है डिब्बे पर वो यहाँ पर वाइट मार्कर से लिख सकते हैं।
हैं और इसीलिए इसको स्टिक कर सकते हैं, मतलब ये चिपकाने वाले हैं। तो आप डिब्बे पे स्टिक कर देंगे तो आपको सामान ढूंढने में बिल्कुल भी झंझट नहीं होगी। तो ये भी बहुत ही काम की चीज़ है। उसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़े टाइम पहले ही, मतलब हुआ होगा 1 से 2 वीक, मैंने यहाँ पर कंटेनर भी ये लिए थे मीशो से। तो मैंने सोचा ये भी आपके साथ क्यों ना शेयर कर दूँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरह के कंटेनर हैं जो कि मतलब मैंने अभी थोड़े दिन पहले मंगाए थे स्टोरेज के लिए और बहुत ही खूबसूरत है। तो इनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, जो कि मैं यूज़ करती हूँ अपने किचन के लिए। और ये भी बहुत ही प्यारे हैं। और यहाँ पर आप ऑल ओवर किचन का लुक देख सकते हैं। जब मैंने सारा सामान अच्छे से सेट कर दिया जो भी मंगाया था, तो किचन का जो लुक है ना बिल्कुल चेंज हो गया। मतलब छोटी छोटी चीज़ों से ना जो किचन है वो काफ़ी ज़्यादा आपकी सुंदर लग सकती है और आपका जो काम करने में मन है ना वो बहुत ही अच्छे से लगेगा। तो सारे प्रोडक्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहां जाकर इसको बाय कर सकते हैं। बहुत ही रीजनेबल प्राइस में ये आपको मीशो पर अवेलेबल मिल जाएंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो और ऐसे ही आप प्रोडक्ट रिव्यू देखना चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।